तो अभी जो आप वीडियो में देख रहे हैं, इसे देख के आपको क्या लग रहा है कि ये तो मछली है, ये तो फ़िश है, लेकिन ये फ़िश नहीं है। हम इसे एक वेज रेसिपी बनाएंगे। तो जो हम रेसिपी बनाने वाले हैं ना, ये हम इससे बनाएंगे। तो ये तो जो सब्ज़ी आप सभी पहचानते हैं, इसे अलग-अलग जगह में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हम इसे भात करेला कहते हैं, काकरोल, कटोला, ककोड़ा, बहुत सारे नाम हैं इसके और इसके तो फ़ायदे तो अनगिनत है। ये सबसे दुनिया की ताकतवर सब्ज़ी में से एक है। तो इसी वाली सब्ज़ी से आज हम बनाने वाले हैं मछली। जो मछली है ये नॉनवेज नहीं बनने वाला है, ये वेज में हम मछली की तरह एक रेसिपी बनाएंगे जो आपको शायद बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा है। तो ये जो भात करेला यानी काकरोल था, ये ना थोड़े दिन रह गया था, मैं वीडियो बना नहीं पा रही थी, तो थोड़ा ज़्यादा मतलब जवा गया है। तो इसका कोई नहीं, हम इससे बहुत अच्छी रेसिपी हम बना लेंगे। तो अभी हमने यहाँ पे दो कटोला दे के और इसमें एक कटोरी भीगी हुई चना दाल दे के कम से कम चार पाँच सीटी लगा लेंगे पहले। तो इसे उबालते टाइम ना हम इसमें थोड़ी सी नमक भी देंगे ताकि इसका जो टेस्ट है अच्छा रहे और ये जल्दी बॉईल भी हो जाए। तो अभी क्या करना है, हमें इसे निकाल लेना है और इसके निकालते समय जितना एक्स्ट्रा पानी है ना, जितना हो सके उतना मतलब आप छान लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये देखिए, ये जो दाल है अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है और ये जो काकरोल कटोला ये भी बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। आप देख सकते हैं, मैंने बहुत छोटा-छोटा करके नहीं काटा, नहीं तो बहुत गल जाती है, इसीलिए सिर्फ बीच से दो टुकड़ा कर दिया था। अभी क्या करना है, आपको एक कढ़ाई लेना है, इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल देना है, बहुत ज़्यादा नहीं, दो चम्मच करीब। इसमें हम देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसके बाद यहाँ पे जाएगा कुछ मसाले, जैसे मैंने यहाँ पे डाला जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। इसे दे के हल्का दो तीन सेकंड्स भूनेंगे। इसके बाद गैस का जो आँच है ना, ये लो रखना है। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चिकन मसाला, इससे टेस्ट अच्छा आता है। अभी ये जो है ना, इसे हम कढ़ाई में डालेंगे। ये हम इसीलिए डाल रहे हैं ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो सारा सूख जाए। तो हमें क्या करना है, इसे धीमी आंच में, मीडियम आंच में, आप हाई फ्लेम भी दे सकते हैं लेकिन जलाना नहीं है। तो आपको इसका जो एक्स्ट्रा पानी है इसे सुखा लेना है। तो इसे करने में कम से कम दो से तीन मिनट लगेंगे। तो हमें इस तरह से जब हम पानी सुखाते रहेंगे ना, तभी आपको इसे मतलब हल्का हल्का दबा के इसे मैश भी कर देना है, क्योंकि इसको ना पूरा मैश डो की तरह बना लेना है बाद में। तो ये देखिए, ये हमारा तैयार है, ये डो की तरह बन चुकी है पूरा। और इसका जो मतलब देखने में ना ये इसी तरह होना है, ज़्यादा चिपचिपा वगैरह नहीं होना है, ताकि आराम से आप जो भी शेप देना चाहे बन जाए। तो ये देखिए, हमने एक कटलेट की तरह बना के बस मछली का शेप दे दिया है और इसका अंदर में, इसके अंदर से इस तरह से होल कर देंगे, बस ये तैयार है मछली। तो इसी तरह से बाकी के जो है ना इसे भी तैयार कर लेते हैं। मैं आपको और एक दिखा रही हूँ ताकि आपके लिए इजी हो जाए।
इस तरह से ले ले और इसे हाथों में अच्छी तरह से घुमा ले। घुमा के बस इसे दबा के और इसमें उंगली डाल के इसका जो शेप है इसे बना लेना है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ज़्यादा हार्ड काम नहीं है। इससे क्या होता है ना, तो अभी बहुत कोई कहते हैं कि आपको अगर नॉन वेज ही खाना था तो नॉन वेज ही खाते, अगर वेज है तो इसमें नॉन वेज का लुक्स देने की क्या ज़रूरत है। तो देखिए ऐसा कोई बात नहीं है कि आपको मछली की शेप में ही आपको बनाना है। अगर आप चाहे तो नॉर्मल कटलेट की तरह आप चपटा करके बना के भी इसका सब्ज़ी बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, इसका फ्लेवर गजब का है। तो ये जो हमने शेप दिया है ना, इससे मतलब एक अलग तरह का एक लुक्स आती है, एक रेसिपी में जान आ जाती है। तो लोगों को ना हमेशा से कुछ नया पसंद होता है, वैसा नहीं कि देखने को, वो खाने को भी पसंद करते हैं कुछ नया, और उसे बनाने का भी बहुत शौकीन होते हैं लोग। बहुत तरह के लोग होते हैं जो जिसे अलग-अलग तरह के खाना बनाने में बहुत अच्छा लगता है, तो वे ये रेसिपी ज़रूर ही ट्राई कर सकते हैं। और ऐसा बहुत लोग, मतलब मैंने पहले भी इस तरह से देखा है, लोग कहते हैं कि अगर वेज ही बनाना है तो नॉन वेज का देखने की क्या ज़रूरत है, और अगर नॉन वेज बनाना है तो नॉन वेज बना लो। लेकिन बात ऐसी नहीं है, अगर आपको अच्छा लगे तो आप ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। कुछ नया सीखना या कुछ नया करना सबको ही अच्छा लगता है। तो अभी देखिए हमने इसे फ्राई कर लिया है, तो ये देखने में पूरी तरह से मछली की तरह ही दिख रही है। तो हमने इसका ग्रेवी तैयार कर लिया। इसका जो रेसिपी हमने शेयर नहीं किया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती। तो ये जो ग्रेवी है ना, मैंने प्याज, लहसुन, अदरक और टमाटर को और दो हरी मिर्च को एक साथ में पीस लिया और तेल में इसे फ्राई करके पानी दे के ग्रेवी, हल्का सिंपल ग्रेवी बना लिया। और अभी हमने यहाँ पे मछली को देके, मतलब इसे दे के उबाल लेंगे और इसके ऊपर से धनिया के पत्ते दे देंगे। तो ये देखिए ये कितना अच्छी लग रही है ना देखने में। तो अभी क्या है ना, आपको इसे ज़्यादा बहुत देर तक नहीं उबालना है, आप पाँच मिनट उबाल लीजिए। तो ये देखिए आपकी टेस्टी रेसिपी तैयार हो जाएगी।